नमस्कार मित्रों, हमारी रसोई में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक और सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती हैं। उनमें से एक है वंडर स्पाइस, जिसको दालचीनी कहते हैं। दालचीनी हमारे खाने का टेस्ट बढ़ाती है, साथ के साथ ये सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसमें भरपूर औषधीय गुण है जो हमारे सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आप दालचीनी को दूध में मिलाकर पिएंगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। अक्सर दुबले पतले और कमज़ोर व्यक्ति समाज में मजाक का पात्र बनते हैं, उनको खाया पिया नहीं लगता, उनका पाचन तंत्र कमज़ोर होता है। उनके लिए एक घरेलू नुस्खा मैं आपको बताने वाला हूं जो शरीर को सुडौल और स्वस्थ बना सकता है और आपके पाचन तंत्र को भी दुरुस्त कर सकता है। दाल चीनी वाला दूध कई बीमारियों में फायदेमंद है और कई बीमारियों से हमारी सुरक्षा भी करता है। वैसे इस दूध पीने में कोई भी नुकसान नहीं है, ये आपके सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद है। दाल चीनी वाला दूध बनाना बहुत ही आसान है। एक गिलास दूध लेकर उसमें तीन से चार ग्राम दालचीनी पाउडर अच्छी तरह मिला लें और इस दालचीनी को मिक्स कर कर सुबह शाम हर रोज एक गिलास दूध सेवन करना चाहिए। इससे शरीर में धीरे धीरे असर होता है। कई लोग इस नुस्खे का प्रयोग नहीं कर पाते, कुछ दिन प्रयोग करने के बाद बंद कर देते हैं, उनके शरीर पर ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता। इसलिए इसका लगातार हमें प्रयोग करना चाहिए और लंबे समय तक इसका प्रयोग करेंगे तो उतना ही रिजल्ट हमें अच्छा मिलेगा। अगर आपको अपनी बॉडी बनानी है, अपने शरीर को गठीला और मजबूत बनाना है तो लगातार तीन चार महीने इसका उपयोग करना चाहिए। ये उपाय सेहत बनाने के साथ साथ शरीर में रोगों से लड़ने की क्षमता को बढ़ाता है और कई बीमारियों से सुरक्षा प्रदान करता है। जिन भी लोगों को नींद नहीं आती है, रात को सोने से पहले तीन से चार ग्राम दालचीनी पाउडर एक गिलास दूध में डालकर पीनी चाहिए, उनको बहुत अच्छी नींद आएगी। डायबिटीज, दालचीनी में कई सारे ऐसे कंपाउंड मौजूद होते हैं जो शरीर में शुगर का लेवल पूरी तरह कंट्रोल रखते हैं। ऐसे में डायबिटीज रोगी को दालचीनी वाला दूध पीना चाहिए जो उनके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। पाचन क्रिया, दालचीनी वाला दूध पीने से पाचन क्रिया पूरी तरह स्वस्थ होती है। पेट में गैस, बदहजमी और खाना ना पचने वाली ऐसी कोई समस्या उत्पन्न नहीं होती है। खाया पिया हमारे शरीर को लगता है और हमारा पाचन तंत्र भी मजबूत बनता है। मजबूत हड्डियां, दालचीनी का सेवन करने से हड्डियां बहुत अधिक मजबूत हो जाती हैं। जिन लोगों को गठिया जैसी बीमारी है उनको भी लगातार इस दूध का सेवन करना चाहिए। ब्लड शुगर का लेवल कम करने में बहुत ही सहायक है दालचीनी। कई प्रयोगों में ऐसी पुष्टि हो चुकी है कि दालचीनी में ऐसे कंपाउंड पाए जाते हैं जो ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में मदद करते हैं। खूबसूरत बाल और त्वचा, दालचीनी वाला दूध पीने से बालों और स्किन से जुड़ी लगभग हर समस्या दूर हो जाती है। इसका औषधीय गुण हमारे त्वचा और बालों के इन्फेक्शन से हमारी सुरक्षा करता है।
इस करके दालचीनी का प्रयोग करना चाहिए, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।